नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं INDIABULLS HOUSING FINANCE के बारे में। चौथी सबसे बड़ी कंपनी है अगर फाइनेंशियल कंपनियों में मैं बात करूं INDIABULLS HOUSING FINANCE की, बट गिरावट का शिकार हो रहा है, लगातार जो है वीकनेस देखने को मिल रही है, कमजोरी देखने को मिल रही है। दो सौ पचास रुपये से ऊपर ये स्टॉक्स चला गया था, उसके बाद से लगातार गिरावट का मोमेंटम देखने को मिल रहा है। आपने देखा कि स्टॉक्स जो है लगभग दो सौ दस रुपये के आसपास सपोर्ट रेंज बताई जा रही थी, उसे ब्रेक करने के बाद में फिलहाल में लगभग दो सौ रुपये का लो बना चुका है। अब अगर आज की आप जो है इसकी कार्यशैली देखने की कोशिश करेंगे तो दो सौ सत्रह के आसपास जो है इसके अंदर हाई बनता हुआ नजर आया, लगातार जो है गिरावट का मोमेंटम देखने को मिल रहा है। फिलहाल में अभी मार्केट बंद होने में लगभग तीस मिनट के आसपास बाकी है, तो अगर इसकी डिलीवरी की सिचुएशन देखने की कोशिश करेंगे तो लगभग पच्चीस परसेंट के आसपास डिलीवरी इसके अंदर उठती हुई नजर आ रही है। तो कहने का मतलब है कि लोगों को उम्मीद है वापस से इसके अंदर हम लोगों को रिकवरी देखने को मिलेगी। बट अभी फिलहाल में क्या है कि लगातार जिस तरीके से आपने देखा टोटल मार्केट के अंदर सेंटिमेंट्स हम लोगों को नेगेटिव देखने को मिल रहे हैं, एनबीएफसी कंपनी के अंदर नेगेटिव खबरें आ रही हैं, उसके बारे में मैं आपसे डिटेल में बात करूंगा। तो अब टोटल मार्केट के अंदर आपको गिरावट देखने को मिल रही है, खबरें भी नेगेटिव देखने को मिल रही है, तो स्टॉक्स के अंदर भी आपको उसी तरीके का सिलसिला नीचे की तरफ देखने को मिल रहा है। तो फिलहाल में तो ये है कि अब कहाँ सपोर्ट लेगा और कहाँ से इसके अंदर हम लोगों को मोमेंटम जो है होता हुआ दिखने वाला है, तो उसके बारे में मैं आपसे पूरा जो है कंप्लीट इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूँ। बड़ी खबर निकल के आई है और बड़ी खबर का बड़ा इंपैक्ट आपने एनबीएफसी कंपनियों के अंदर देख लिया है। देखा आपने किस तरीके की गिरावट आपको एनबीएफसी कंपनी के अंदर देखने को मिली है। खासकर कि मैं उन कंपनियों की बात करूंगा जैसे कि हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां हैं, तो उनके अंदर आपको ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। तो अब इस तरीके की गिरावट क्या और भी कंटिन्यू रहने वाली है या फिर इसके अंदर हम लोगों को एक स्टेबिलिटी देखने को मिलने वाली है। तो बड़ी खबर है, बड़ा इंपैक्ट आपने स्टॉक्स के अंदर देखा है, तो इसके बारे में मैं आपसे डिस्कशन करूंगा। सबसे पहले जानने की कोशिश करेंगे कि आरबीआई ने ये जो नया नियम बनाया है इसके बारे में, इसके मायने क्या हैं और आगे किस तरीके का इसका इंपैक्ट हमें जो है कंपनी के ऊपर देखने को मिल सकता है। तो शुरुआत करते हैं बैंकों से। जैसे कि आप जानते हैं कि आपने कोई भी लोन अगर किसी बैंक से लिया है तो एक टाइम अमाउंट पीरियड होता था, उस टाइम अमाउंट पीरियड में आपको वो लोन जमा करना पड़ता है। अगर आप उस टाइम अमाउंट पीरियड में लोन जमा नहीं कर पाते हैं तो कहीं ना कहीं वो चीज़ जो है डिफ़ॉल्ट की श्रेणी में चली जाती है। और इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि आप अपनी जो पेमेंट हैं, अपनी जो किस्तें हैं, अगर वो भी समय पर नहीं दे पा रहे हैं तो उसे भी जो है डिफ़ॉल्ट की श्रेणी में मान लिया जाता था। बट उसके लिए जो टाइमिंग पीरियड दिया हुआ था वो दिया हुआ था बैंकों के द्वारा नब्बे दिन का। अगर आप बैंक से लोन उठाते हैं तो नब्बे दिन का जो है टाइम पीरियड दिया हुआ था कि नब्बे दिन के अंदर अंदर आपको वो जमा करना है। अगर नहीं जमा करते हैं तो उसे जो है डिफ़ॉल्ट की श्रेणी में मान लिया जाता था, एनपीए की श्रेणी में मान लिया जाता था। इसके विपरीत अगर मैं एनबीएफसी कंपनियों की बात करूं, एनबीएफसी कंपनियां जैसे कि हाउसिंग फाइनेंस कंपनियां होगी और भी बाकी की अदर कंपनियां, bajaj FINANCE हो गया, INDIABULLS HOUSING FINANCE हो गया, तो काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जिस तरीके से बड़े बड़े लोन जो है ये प्रोवाइड कराती हैं। तो अगर इनके अंदर आपको ये सिचुएशन देखने को मिल रही थी तो इनके अंदर जो टाइम पीरियड था वो था एक सौ अस्सी दिन का। कहने का मतलब ये है कि जो चीज़ बैंकों के अंदर आपको नब्बे दिन के अंदर देखने को मिल रही थी वही चीज़ जो है आपको एनबीएफसी कंपनी में एक सौ अस्सी दिन का के अंदर जो है देखने को मिल रही थी। तो अब आरबीआई ने माना है कि जिस तरीके से आपने दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बीस के अंदर काफ़ी सारी डिफ़ॉल्ट की समस्याएं देखी हैं, एनपीए की जो है बढ़ते हुए देखे हैं, तो अब उस चीज़ पर लगाम लगाने के लिए आरबीआई ने एक डिस्कशन पेपर जो है जारी किया है।
फिलहाल में क्या है कि ये चार लेयर में डिवाइडेड है और डिस्कशन पेपर के अंदर यही चीज़ कही गई है जो कि जो चीज़ बैंकों के लिए है वही चीज़ एनबीएफसी कंपनियों के लिए होनी चाहिए। तो सेम रूल अगर होंगे तो फिर क्या है कि डिफ़ॉल्ट की समस्याओं से हम उस पर अंकुश कर सकते हैं और काफ़ी हद तक वह चीज़ जो है कम की जा सकती है। इसकी वजह से आपने देखा कि काफ़ी सारी एनबीएफसी कंपनियों के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली है। अब एक चीज़ सोचने वाली बात है कि अगर नब्बे दिन का टाइम पीरियड सेट हो गया तो काफ़ी सारे लोन जो हैं वो नब्बे दिन से जो ज़्यादा हैं और एक सौ अस्सी दिन के बीच में जो चल रहे हैं वो एनपी की श्रेणी में आ जाएंगे। तो इसी चीज़ को जो है अगर हम मान के चलें एक तरीके से नेगेटिव खबर मानी जा सकती है बाकी की एनबीएफसी कंपनियों के लिए, जिसकी वजह से हमें गिरावट देखने को मिली है। तो आपने देखा कि अच्छा खासा down movement INDIABULLS HOUSING FINANCE के अंदर देखने को मिल चुका है। लगभग साढ़े चार परसेंट के आसपास गिरावट रही। अगर मैं बात करूँ इसकी ओपनिंग की तो लगभग दो सौ पंद्रह के आसपास ये ओपन होता हुआ नजर आया था। उसके बाद दो सौ सत्रह के आसपास जो है हाई बनाने के बाद लगातार गिरावट का सिलसिला बनता रहा और स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को लगभग दो सौ रुपये के आसपास लो बनता हुआ नजर आया। अगर bajaj FINANCE की बात करें, इसके अंदर भी हम लोगों को भयंकर गिरावट देखने को मिली है। लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास इसके अंदर भी गिरावट ही देखने को मिली। ऊपर के बात करते हैं तो इक्यावन सौ तिरसठ के आसपास जो है हाई बनाने के बाद में लगातार गिरावट का सिलसिला हमें एनबीएफसी कंपनियों के अंदर देखने को मिला। बाकी की जितनी भी एनबीएफसी कंपनी है उनके अंदर हम लोगों को इसी तरीके का मोमेंटम देखने को मिला है। तो कहने का मतलब है कि डाउन ट्रेंड देखने को मिल चुका है। अब आगे क्या, क्योंकि क्या है कि अभी फिलहाल में चार लेयर में ये डिस्कशन पेपर डिवाइडेड है, तो उसके लिए कमेटी बनाई गई है, तो उस पर जो है डिस्कशन होगा और उसके बाद में जो है कंटिन्यू होगा कि ये जो है लागू किया जाएगा या नहीं होगा, तो ये बाद में होने वाले डिसीजन हैं। बट अभी फ़िलहाल में हमने देखा कि जितने भी सारे स्टॉक्स हैं उनके अंदर हम लोगों को कंटिन्यू गिरावट देखने को मिल रही है। तो कहने का मतलब ये कि कंपनियों के लिए काफ़ी ख़राब न्यूज़ जो है इस समय ये निकल के आई है। तो अब आगे INDIABULLS HOUSING FINANCE में किस तरीके के जो है चार्ट पैटर्न आपको देखने को मिल सकते हैं, गिरावट का मोमेंटम आपने देख ही लिया है। अगर मैं बात करूं ऊपर की तो लगभग दो सौ पचास रुपये के आसपास जब से ये स्टॉक्स गया है तब से लगातार जो है हमें इसके अंदर कमजोरी देखने को मिल रही है। तो थोड़ा सा मैं आपको चार्ट दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो लगभग एक महीने का चार्ट पैटर्न देखिए, लगभग आठ जनवरी के आसपास आपको ये दो सौ पचास रुपये के आसपास जाता हुआ दिखाई दिया था। इसके अंदर लगातार जो है हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है। एक बार नीचे से संभला था बट वापस से गिरावट का सेंटीमेंट बनता हुआ नजर आ रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि आप फिलहाल में अगर आप जो है नीचे के लेवल पे फ्रेश खरीदारी किए हुए हैं लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास या फिर इससे भी नीचे, तो कहीं ना कहीं आप जो है थोड़ा सा अपने प्रॉफिट को प्रोटेक्ट करके चल सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कि वापस से और भी नीचे के लेवल हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिले। और ये भी हो सकता है, मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको जो है हंड्रेड परसेंट स्टॉक्स के अंदर गिरावट ही देखने को मिलेगी, क्योंकि इंट्राडे का बहुत ही बेहतरीन जो है स्टॉक्स माना जाता है। जिस तरीके से हमें इसके अंदर एक दिन में गिरावट देखने को मिलती है ना, तो अगले दिन हो सकता है कि वापस से ही हम लोगों को वहीं पर खड़ा हुआ भी नजर आता है। तो अब डाउन साइड का और अप साइड का मूवमेंट आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रहा है, तो ये चीज़ आपको सोचकर चलनी चाहिए, क्योंकि अभी फिलहाल में गिरावट का मोमेंटम है, न्यूज़ भी खराब आ रही है, तो हो सकता है कि और भी ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न हमें देखने को मिले। बट आपको एक चीज़ कभी भी नहीं भूलनी चाहिए, मार्केट है, मार्केट चलाता कौन है, F I S, D I S और बड़े-बड़े प्रमोटर्स, दिग्गज।
तो कहने का मतलब है कि कुछ भी उल्टा सीधा जब हम लोगों को लगता है कि गिरावट होने वाली होती है तो तब जो है उसके अंदर उल्टा हो जाता है, तब स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को ऊपर के चार्ट पैटर्न बनने स्टार्ट हो जाते हैं। और जब हमें लगता है कि इसके अंदर जो है बढ़त होने वाली है तब उसके अंदर हम लोगों को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलने लगती है। तो ये चीज़ सोच कर चलेंगे। अगर आप फ्रेश खरीदारी करने के मूड में हैं तो अभी आप क्या है कि इतनी ही क्वांटिटी खरीदिएगा कि अगर स्टॉक्स के अंदर डेढ़ सौ रुपये तक के भी लेवल हमें नीचे देखने को मिले तो वापस से आप उसके अंदर जो है एवरेज बना सकें। और जो लोग ऊपर के लेवल पे फंसे हुए हैं, सोच रहे हैं कि भाई अब क्या होगा कंपनी के अंदर हम लोगों को ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगी, तो दोस्तों ये चीज़ आप अपने माइंड से निकाल दीजिएगा, क्योंकि क्या है कि आपको बाजार के अंदर इसी तरीके के चार्ट पैटर्न अक्सर देखने को मिलेंगे। स्टॉक्स ऊपर जाएगा, फिर कोई न्यूज़ आएगी, न्यूज़ के बाद में हमें इंपैक्ट जो है डाउन देखने को मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, एनपीए की समस्या जो है बढ़ती हुई नजर आएगी, अगले रिजल्ट्स के अंदर हम लोगों को डाउन देखने को मिलता है। बट अगर बिजनेस के अंदर हम लोगों को उछाल देखने को मिला, मोमेंटम जो है ठीक ठाक देखने को मिलता है, वापस से ये सब चीज़ें जो है आपको रिकवर करती हुई नजर आ सकती हैं। दोस्तों एक और काम की बात आपके लिए, आपने देखा कि बाजार के अंदर आपको ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न बनते हुए नजर आते हैं, तो मेरा कहने का मतलब ये है कि कम से कम डिलीवरी में आप जो है अपनी पोजीशंस होल्ड कीजिएगा, क्योंकि इंट्राडे में आपको कई बार उल्टा सीधा देखने को मिलता रहता है। अगर आप UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो फिलहाल में ऑफर चल रहा है, फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन हो रहे हैं, किसी भी तरीके का कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज जो है कंपनी आपसे नहीं ले रही है। और वैसे भी बात करें तो अनलिमिटेड जो है आपको ब्रोकरेज दे रही है डिलीवरी के अंदर, किसी भी तरीके का कोई चार्ज जो है आपसे डिलीवरी के अंदर नहीं ले रही है। तो आप अगर इसके अंदर जो है अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे जो है अकाउंट ओपन करा सकते हैं। आपने देखा 2020 के अंदर काफ़ी सारी कंपनियां जो है आईपीओ लेकर आई थी और उन आईपीओ की सिचुएशन देखने के बाद में आपने ऑब्जर्व किया होगा कि शुरुआती दौर में हम लोगों के मल्टी बैगर रिटर्न्स जो है उन कंपनियों के अंदर बनते हुए नजर आए। तो आप अगर चाहते हैं कि हम लोगों के भी मल्टी बैगर रिटर्न्स बने स्टार्टिंग के दौरान, तो आपको 2-3 डीमेट अकाउंट ओपन करा के रख लेने चाहिए। तो फिर क्या होता है कि आपको किसी न किसी डीमेट अकाउंट से अलॉटमेंट के चांसेस बन जाते हैं। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है। अगर आपको जो है अकाउंट ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप जाकर अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल SUBSCRIBE करके रख लेना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.